नमस्कार दोस्तों, TECHO TECH में आपका स्वागत है। मैं हूं संदीप। तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की एनटीपीसी पद के लिए जो नोटिफिकेशन निकला हुआ है उसकी। तो इस वीडियो में मैं आपको सारी जानकारी देने वाला हूं, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, कितने पद है, कितने इसकी फीस है, कितनी आ, कब आखिरी तारीख है, सारी बातों की जानकारी इस वीडियो में दूंगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि नौकरी से संबंधित और भी मैं वीडियो आपको यहाँ पास अपलोड करते रहता हूँ, तो सब्सक्राइब कर लेने से आपको नोटिफिकेशन पहले आएगी। और दूसरी बात क्या है कि वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना जो भी इस फॉर्म को भरना चाहते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों रेलवे, इंडियन रेलवे की तरफ से ये नोटिफिकेशन आई है और जिसमें अभी टोटल नंबर तो पोस्ट है आठ हज़ार एक सौ तेरह पोस्ट है और इसमें जो सैलरी है उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर पैंतीस हज़ार चार सौ तक है। आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और एग्ज़ाम भी जो देंगे वो आप ऑनलाइन देंगे, जिसको बोला जाता है सीबीटी एग्ज़ाम। सीबीटी एग्ज़ाम का मतलब होता है आपको कोई कागज़ पेन लेके इस्तेमाल नहीं करना है, बल्कि कंप्यूटर पर बैठ के आपको उसका जवाब देना है। सीबीटी एग्ज़ाम के समय कोई भी मैथ के सवाल होंगे या इस तरह के कुछ भी रफ अगर करना होगा तो उसके लिए आपको एक कागज़ दिया जाता है जिसमें आप रफ का काम कर सकते हैं। बाकी सारे जवाब आपको कंप्यूटर पर बैठ के माउस से ही दिया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पास हम लोग आ जाते हैं इस एग्जामिनेशन डेट का, टाइम का, सबके विषय में जानने के लिए। तो सबसे पहला तो हम लोग एप्लीकेशन का डेट जानते हैं जो कि 14 सितंबर 2024 से स्टार्ट हो चुका है, मतलब कि आप अप्लाई कर सकते हो। और इसकी जो लास्ट डेट है वो है तेरह दस दो हज़ार चौबीस का। तो आप तेरह दस दो हज़ार चौबीस को रात में तेईस बज के उनसठ मिनट तक आप एप्लीकेशन या अप्लाई कर सकते हैं। अब हम लोग आते हैं दोस्तों लास्ट डेट ऑफ पेमेंट का। तो पेमेंट के लिए आपको चौदह तारीख और पंद्रह तारीख दिया गया है, चौदह अक्टूबर और पंद्रह अक्टूबर। बात को ध्यान रखिए, चौदह अक्टूबर और पंद्रह अक्टूबर तक आप आप इसकी फ़ीस भर सकते हैं। अब हम लोग आते हैं दोस्तों इसमें करेक्शन के लिए कि अगर कुछ गलती हुआ है तो उसमें आप उसको सुधारने के लिए सोलह तारीख से लेकर पच्चीस तारीख तक दिया गया है। फिर से मैं आपको बता रहा हूँ सोलह अक्टूबर से पच्चीस अक्टूबर तक। अब हम लोग आते हैं दोस्तों कितनी सीट कितनी फ़ीस लगेगी। तो जो जनरल है, ई डब्ल्यू एस है, ओ बी सी मेल के लिए पाँच सौ रुपये फ़ीस लगेगी, वहीं फीमेल के लिए अढ़ाई सौ रुपये फ़ीस लगेगी। वहीं पास एस टी एस सी या फिजिकली हैंडीकैप है, चाहे मेल हो या फीमेल हो, उनको दो सौ पचास रुपये फ़ीस लगेगी। आपको जो पेमेंट करना है वो क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से ऑनलाइन ही पेमेंट करना है। दोस्तों अब हम लोग आते हैं एज लिमिट के ऊपर। तो इसमें साफ साफ बताया गया है कि एक एक दो हज़ार पच्चीस माने एक जनवरी दो हज़ार पच्चीस को आपकी मिनिमम एज अठारह साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज छत्तीस साल होनी चाहिए। यहाँ बहुत से लोगों को ऐसा सवाल होता होगा कि क्या उनका अठारह साल अगर एज नहीं हुआ है तो वो इस फॉर्म को डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते। तो मैं आपको यहाँ बता दूँ, जिसकी एज जिसकी एज सत्रह साल आठ महीने, नौ महीने, दस महीने, ग्यारह महीने भी हुए हैं और जिसकी एज एक एक दो हज़ार पच्चीस को अठारह साल हो चुके हैं या हो जाएंगे, माने आने वाले समय में आपकी एज अठारह साल हो जाएगी एक एक दो हज़ार पच्चीस को, तो वो सब लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो इस बात को बहुत ही ध्यान दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पास एक्स्ट्रा एज लिमिट की बात कर दे तो पाँच साल का रिलैक्सेशन है एस टी एस सी के लिए, मतलब कि जिनकी एज अगर ज़्यादा से ज़्यादा इकतालीस साल भी हो जाती है तो उनको पाँच साल का छूट मिलेगा, ओबीसी को तीन साल की छूट मिलेगी। तो इस पॉइंट को बहुत ही ध्यान से समझिए, खासकर वैसे भाइयों के लिए जिनकी एज अभी सत्रह साल नौ महीने दस महीने आठ महीने तक है और जिनकी एज आने वाले समय में एक एक दो हज़ार पच्चीस को अठारह साल होगी, तो यानी वो भी भर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों अब आते हैं क्वालिफिकेशन में। तो आपके पास में ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। दोस्तों अब आते हैं सीट पे। तो टोटल 8113 पोस्ट है, जिसमें कि chief commercial cum ticket supervisor इसकी जो टोटल सीट है ये 1736 वैकेंसी है। वहीं पास स्टेशन मास्टर की नौ सौ चौरानवे वैकेंसी है। जो गुड्स ट्रेन मैनेजर है, इसका मतलब होता है पहले हम लोग गुड्स ट्रेन मैनेजर को गार्ड बोलते थे, जो कि आपने देखा होगा ट्रेन के पीछे झंडी हिलाते हैं, तो उनकी जो टोटल वैकेंसी है वो तीन हज़ार एक सौ चवालीस है। और जूनियर अकाउंटेंट की जो वैकेंसी है पंद्रह सौ सात है और जो सीनियर क्लर्क की वैकेंसी है वो सात सौ बत्तीस है। तो टोटल वैकेंसी आठ हज़ार एक सौ तेरह हो गए। अगर हम लोग मेडिकल की स्टैंडर्ड देखें तो आपको जूनियर आपकी जो chief commercial cum ticket supervisor है उसको बी टू मेडिकल कैटेगरी होती है, स्टेशन मास्टर की ए टू मेडिकल कैटेगरी होती है, गुड्स ट्रेन गार्ड की भी ए टू मेडिकल कैटेगरी होती है, जूनियर अकाउंट असिस्टेंट की सी टू कैटेगरी होती है और जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की भी सी टू मेडिकल कैटेगरी होती है। और इनका इनिशियल पे अगर आप देखते हैं तो सबसे ज़्यादा chief commercial cum ticket supervisor का पैंतीस सौ चालीस, स्टेशन मास्टर का पैंतीस सौ चालीस, बाकी goods train manager, junior account assistant और सीनियर क्लर्क इनकी उनतीस हज़ार दो सौ बेसिक पे से स्टार्ट होती है। अब दोस्तों आते हैं हम लोग जनरल जो एग्जामिनेशन होता है उसका क्या-क्या पैटर्न होता है। तो मैंने जैसे आपको पहले ही बताया कि सीबीटी एग्ज़ाम होता है। सीबीटी एग्ज़ाम का मतलब कंप्यूटर पर बैठ के आपको एग्ज़ाम देना होता है। और मैथ के जो सवाल होते हैं, या मान लीजिए कोई ऐसा सवाल होता है जिसमें आपको कुछ लिखने की आवश्यकता होती है, रफ करने की आवश्यकता होती है, तो उसके लिए अलग से पेपर आपको दिया जाता है, लेकिन वो भी एग्जामिनेशन हॉल में दिया जाता है, आपको बाहर से कुछ लेके नहीं जाना होगा। तो यहाँ पर जो पैटर्न है, पैटर्न आपको लगभग सब एक जैसा है। जैसा आप यहाँ देख सकते हैं कि जनरल अवेयरनेस का जो क्वेश्चन होते हैं वो आपके दोनों दोनों पैटर्न में, दोनों ही टेस्ट में है। तो जनरल अवेयरनेस जहाँ फर्स्ट स्टेज का जो एग्जाम होता है उसमें चालीस क्वेश्चन होते हैं, मैथ के तीस क्वेश्चन होते हैं, जनरल इंटेलिजेंट या रीजनिंग के तीस क्वेश्चन होते हैं, और जो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं सौ होते हैं, चालीस तीस तीस सौ। और एग्जामिनेशन का जो समय है नब्बे मिनट होता है। और अगर आप मान लीजिए कि गलती करते हैं, सब कोई भी सवाल के आपने गलत जवाब दिए तो आपको वन बाई थर्ड, इसका मतलब मैं सिंपल भाषा में बताऊं, अगर आपने तीन सवालों के जवाब गलत किए हैं तो आपका एक नंबर कटेगा। ठीक है, सेम जो तरीका है वो आपको C B two two exam में भी दिया गया है, लेकिन यहाँ सवालों की संख्या कुछ ज़्यादा कर दी गई है। जैसे इसमें जनरल अवेयरनेस के जो पचास सवाल आते हैं, मैथ के पैंतीस सवाल आते हैं और जनरल इंटेलिजेंस या रीजनिंग के पैंतीस सवाल आते हैं। टोटल इसमें एक सौ बीस सवाल है और उसके लिए नब्बे मिनट का समय दिया गया है। इसमें भी सेम चीज़ बताया गया है कि अगर तीन सवाल आप गलत करते हैं तो उसमें एक नंबर आपका काटा जाएगा। तो दोस्तों रेलवे स्टेट बोर्ड या किसी भी तरह की वैकेंसी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ पास मैं आपको ऐसे वीडियो ला के दूंगा जो कि आपको पहले से ही इन्फॉर्मेशन हो जाएगा कि कौन सी वैकेंसी निकली है, कैसा क्या है। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। और मैंने जो रेलवे बोर्ड से जो भी लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहाँ से जाके सीधे रेलवे बोर्ड पर जाके आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो कोई भी डाउट हो तो आप प्लीज़ इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं।